यह हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार मैंपुरी में सपा समर्थगों ने बीजे पी को वोट करने का जताय विरोद पीडित परिवार के साथ सपा समर्थों ने की मार्वीट अलीगर में सहीद के नाम पर स्टेडियम बनाने की मांग भारती किसान एकता फौजी कारकरताओं का पदर्शुण बस्ती में सांसत खेल महाकूम का हुआ आयोजन प्रतियुक्ता में बर्चर्टर लिया हिस्सा नमस्कार आप देखने हैं प्रैम टीवी मैं हूं मनिश बदोरिया शुलात करते हुआ उतर प्रदेश की खबरों से के प्रतिनिदियों से मुलाकात कर उन्हें ग्लोबल इन्वेस्टर सम्मिट के लिए निमंतर दिया है इस मुलाकात में कई छेतरों में निवेश को लेकर चर्चा की गई है जिसमें डेरी, क्रिशी, आईटी, फॉर्मा और अनिसेक्टर भी शामिल है गाजियाबाद के लोनी में फैक्टरी की छस एक यूवक कूद गया है जिसके बाद यूवक को गायल अवस्था में अस्पताल पहुचा आए गया बता दें कि यूवक ने फैक्टरी के अंदर गुस कर तीसरी मंजिल से छरांग लगा दी थी यूवक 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 के हरदोई का रहने वाला है जनकारी के मुताबिक यूवक दिल्ली इस्थी दिस्तेदार के घर से मुवाइल और पैसे चोरी कर भागा था गर्वालों ने आने पर पकले जाने की डर से फैक्टरी की छट पर चड़ कर यूवक कूद गया था और मौके पर मौज़ित पुलीस फोर्स मामले की जाँच में जुट गई है पुरा मामला थाना टानिका सिटी छेत रिस्तित अधोगी छेत गया है हर्दोई में एस्पी राजस दिवेदी ने थाना अस्तर पर निगरानी दस्ते को रवाना किया है जिसमें सभी 25 थानों पर 50 पुलिस कर्मियों को भीजा गया बतादे की जनवरी में एस्पी ने निगरानी दस्ता का गठन किया था जिसे हेस्टी सीटर पर नज़र रखने के लिए लगाए गया था लेकिन एस्पी के हरी जंडी दिखाने से पहले एक ऐसा वीडियो वाइरल हो गया जिसमें दो पुलिस कर्मी निगरानी दस्ते की बाइक को पैदल खीसते नज़र आ रहे थे जिसके चलते अपराथ पर अंकुष लगाने के लिए रवाना किये गए निगरानी दस्ते पली सवाल उठकले हुए है निगरानी दस्ता है जनपत के प्रतेक ठाने में एक टीम है मोटर साइकल पर दो आरक्षी जनवरी में ही इसका गठन किया गया था पूर में तब इसका कद्धाई तो खाली अपने जनपत के हिस्टी सीटर्स के निगरानी का था जहाए समय समय पर जाते थे और हिस्टी के अलावा जो भी इनके ठाने चित के दुराचारी है जुटे रहे हैं ऐसे लोग हैं जो के भी जिल से छूट कर गये हैं चोर हैं मेकबजन हैं टकैत हैं अन्य कोई भी इस तरह की कदिविधिया करने वारे लोग हैं उनको चिनित करके एक रेजिटर बनाए जया है उसमें नाम लिखा जाएगा उनके निग्रानी भी करेंगे और जहां जो बड़े बदमाश हैं उनके बारे में खुपिया तरीके से भी उनके नंबर्स वगरा उनके सहीजों के नाम सुचित करेंगा काजगंज के गंज डुंडवाला में भारत जोड़ो यातरा के कस्वा पहुचने पर जोड़ा स्वागत किया गया वहीं कांग्रिस कारकरताओं ने सबको माला पहना का समानित भी किया है यातरा में बड़ी संख्या में पददकारी और समर्तक भी मौजूद रहे अद्दक्ष योगिस तिवारी ने कहा कि वर्तमान सरकार से हर वर्क प्रिशान है अन्होंने युवाओं के रुजगार वबपारियों के जियस्ती वाकिसानों के अंदोलन वा मैंलाओं पर अत्यचार को लेकर सरकार पर तंज किस्ते हुए कहा कि युवार रोजगार मांगता है तो उस पर फick फर्सी मुकदमे लगा जाते हैं थी उन्होंने का कि कांग्रिस भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से आम लोगों के बीच जाकर उनकी समस्याओं को सुनने का कारे कर रही है खबर मेनपुरी से जहां भीटारा गाउ निवासी बालक राम पाल के उपचनाओं में भाजपा प्रितासी को वोट करने पर सपा समर्थकों ने बालक राम के साथ मार पीट कर पीडित को गाली में ले जाने का विरोध करने में सपा समर्थकों के उसकी पत्नी पर फायर कर दि पेड़ित पहिरा परिवार ने थाने में एक नामसद और दो अग्यात लोगों के खिलाफ मुकदमत दच करा है एक अन्द में साब जोई वह आए कि पूआ आए गारी पर आओ और हमें गाली आली देन लगो आए किस मामले बोटनिक बज़ाए से तूने बोट साइकल साइकल ब जो आई यह आए तूने पूल ब तैया है बिस इत्ने हमको शाब गाली आथिर देगे और फैर कर थी sir कर जो एक हमारे पास आए कि हमारी हमारे बूली मारने के लिए तोले हमारी या घर वाली थाना किसनी के भीटारा गाओं की रामदेशी से प्राशनपत दिया है कि उनको ओट को लेकर कुछ जगड़ा हुआता है जिसमें उनके पाहर किया गया है तत्कार उनका मेटकल कराया गया उनके तरीर क्यातार पर अभ्योग दज कर लिया गया है गराईजस की जाच की जारी है जो भी इसमें दोसिय कर लेकर अभी उनके लिख लिया गया है 307 में की धारा में और उसमें जाच की जारी है बारती किसान एकता फौजी के रास्टी अद्यक्ष फौजी सर्जन सिंग ने कहा है कि फौजी दलवीर सिंग जूटी पर रहकर शहीद हुए थे उन्होंने बताए कि शहीद फौजी गाओं में एक स्टेडियम बनाना चाहते थे लेकिन उनका सपना पूरा नहीं हो सका और शहीद को गई रास्टी अद्यक्ष ने जिला मौदे को ग्यापंसौप रास्टेडियम बनानावे की मांग की है जिलादकारी इंद्र विक्रम सिंग ने करकरताओं को समस्या सुनी और हर संभव मदद देने का आशोशन भी दिया मेरा बेटा सन 2018 2018 2018 में सही दूआ था नेता लोगों ने ये वो दिया था स्वासन के इस्टेडियम बनाने के लिए गेट बनाने के लिए तो अभी तक तो कोई हुआ नहीं आज से करीब चार साल पहले हमारे फोजी दलबीड सिंग सही दो हुए थे जो कि बीजेपी के बिधायक नेता लोग गए कि उसके माबाप उसके बच्चे उसके कैसे हैं जो कि आज माबाप की जिंदकी बहुत ज्यादा बत्तर है अपने कैसे जिंदकी काड़ रहे हैं आज तक ना तो कोई अधिकारी गया है वहाँ पे ना कोई नेता गया लोटके सहीद दलवीर हुए उसके बाद में वहाँ गये वहाँ वादा कर दिया उसके बाद में कोई मतलब नहीं गाओं से समाजवादी पार्टी के समर्थकों ने जीत के लिए चुनाओ पचार में अलाग गलक तरीके से अपनाए और चंता की बीच अपनी जगे बनाई है 67 डिमपल यादों का प्रशंसक जी दिलाने के लिए 14 नूमबर को साइकल से चुनाओ पचार के लिए मैंपूरी निकला था हर दिन 70 किलोमीटर का सफर तैकर 10 दिन के अंदर 700 किलोमीटर की दूरी तैकर मैंपूरी लोग सभा उपचुनाओ में शामिल हुआ और चुनाओ पचार कर सफ़ा नेता डिमपल यादों के समर्थन में वोट मागे प्रशंसक कनया निशाद की घर वापसी पर जगे जगे पर सफ़ा करकरताओं ने जोरदा स्वागत किया है जो भगवान बुद्ध की धरती है जो बिहार बाडर से लगता है मैं 14 नंबर को अबनी साइकिल यात्रा मैंपूरी का जो लोग सभाग का छेत्र रहा है जहां से स्रधे नेता हम लोग के माननी मुलायम सी यादो बलकि देश के नेता थे देश के लिए उन्होंने काम किया था उनके निजन होने के बाद 5 दिसंबर को मिरवाचन आयों के द्वारा चुनाव होना था चुनाव संपन हो गया जहां दस दिन जो है कि बता दूँ फुजी नगर से मैं पूरी की दूरी 700 किलो मीटर है दस दिन में मैंने 70 किलो मीटर एक दिन की दूरी तै करने में अपना समय बनाया था और हिजाब से मैं पहुंच गया दस दिनों में बस्ती में सांसत खेल महाकूम का उद्गाटन किया गया है तो वहीं बस्ती जिले के अमर शहीद सत्यवान सिंग स्पोर्स स्टेडियम में सीनियर खोको टीम और कबड़ी टीम ने भाग लेने पहुंची इस मौके पर प्रवारी सांसत खेल महाकूम महा मन मोहन शिरवास्तो ने प्राइम टीवी को आयोजन के बारे में जनकारी दी जो ग्राओं में सबसे नीचे वरका जो व्यक्ति हो वी खेर सके जो सपना देख जो भी जिस भी खेल में अपना सपना या अपना भरी से देखना चाहता है उसको एक प्लेट फार्म देने को लिए सांसत खेल महाकुम यह आयोजित किया गया है माने सांसत दी जारा दिवरिया जन्पत के मईल थाना छेट के ग्राम देहरी निवासी रामू सिंग का अरोप है कि उनके गाओं के उदै पताफ सिंग एक बदमार्स किस्प का वेक्ति है और अवेद आरा मशीन चलाता है गाओं में गुंडा गर्दी चरम पर है जिसके चलते है जिलादकारी मह उदै को पत्र देकर एक साल से नय की गुहार में जुटे हुए हैं गंगेशुआ सिंग ने बताए कि उनका राजने तिक पहुंच होने के चलते ठाने पर कोई सुनवाई नहीं की जा रही है देवरिया आये हैं डीम साब से मिलने के लिए हमारे यहां डेहरी सत्राओं में एक उदे प्रतापूर पिंटू जो गैंगेश्टर और गुंडा किस्म का प्रभिर्त का आदमी है वह जो है अवायड आरा मसीन चलाता है सबको धमकी देता है मारता पीटता है हम लोग को भी परसान करता है कोई ऐसा नहीं है जिसको जो है मारा नहों यहां तक कि बहुत ऐसे लोग हैं जिनका थाने में रिपोर्ट ही नहीं डर के मारे कोई लिखवाता है एक साल से डीम साहब के हां गुंड़ा एक्ट की कारवाई लंबित है और वो जिसके खिलाब हम लोग गुंड़ा एक्ट की कारवाई करा रहे हैं वो गंगेश्टर लायक है उदय परताप उर्फ पिंटू उदय परताप सिंग उर्फ पिंटू उसका रिकार्ड है ठाने से सारे हम लोग वो RTI के थुरू मांगे हैं और दिये हैं एक साल से पेंडिंग है अभी तक कोई कारवाई नहीं हुई है एक उसके पास दो सस्त्र था एक सस्त्र लाइसेंस दो सवचार था जिसको इसके पहले DM साहब फरवरी 2021 में निलंबित कर दिये एक और सस्त्र है जो पहरी गली देवरिया में कोई न तो निवास है ना मालिका ना हक है फ्राड पता देकर बनवाया गया है वो भी DM से आपके हाँ लंबित है एक साल से अभी तक उस पे भी कोई कारवाई नहीं हो रही है अजब कि वो बार बार जान से मारने की धंकी दे रहा है गाजेबाद के थाना लोनी छेत के अंतगर गोगलधाम सोसाइटी के रहने वाली एक महिला के साथ दिन दाड़े बंदुग दिखा कर लूट की वरदात को अंजाम दिया गया है तो वहीं लूट और चैन सनेचिंग जैसी घटना थमने का नाम में ले रही मौके पलगे सीसी टीवी में पूरी घटना कैद हो गई है पुलिस घटना की जार्च कर रही है जो गोनी के ने पूरी तो प्रचान की जार्च कर रही है तो पहँआ का सुने ही जिस्टि विवाग के अधिकारी रेजटेशन ना कराने वाले वाले वेवपारियों के प्रदेश्टानों पे सेल्स टैक्स की टीम लगतार चापे मारी कर रही है गोरकपूर समेत प्रदेश भर में सेल्स टैक्स की टीम चापे मारी कर रही है चापे मारी से वेवपारी वर्ग में हरकंप और भै का महौल के कारण अपनी दुकाने बंद कर दी गई है वेपारियों ने जेस्टी करवाई पर एक अपाद मीटिंग बुलाई बैठक में वेपारी परिशत के अध्यक्ष और राजमंत्री दरजा प्राप्त पुष्पदत जैन भी समिलित हुए मीडिया कर्मियों से बात करते हुए राजमंत्री दरजा प्राप्त पुष्पदत जैन ने पताए कि वेपारियों से बात कर उनकी समस्याओं को सीम योगी से अफ़गत करा जल्द समस्या करने स्तालान किया जाएगा कि एक प्रिक्रिया है और कर विभाद जो है इसको करता है आज समय बहुत पहले सुने से होता चला है इसमें जो लोग अनिमित्ता में पाइज आएंगे और उनका पहले से कुछ सालों से जो है जिनका रिटर्न गलबड़ है जो कुछ भी कर नहीं सुञते रहे हैं और कॉनिते चोड़ी कर रहे जो विभी क्लिंकी लिष्ट पनी होई है उन्हें कहा है वो प्रिश्जार का सर्वे का हो रहा है ब्यापार मंडल के लोगों को अगर किसी के साथ कोई सर्वे होता है वहां को ब्यापार मंडल के साथ एक गुला करके और उनके साथ कोई अन्या नहीं होगा मुझे भी अगर कहीं से कोई गुलाता है कोई दात होती है तो निस्टिटूप से मैं भी वहाँ पर जाकर करके उसके साथ अन्याय नहीं हुए खबर हमीरपूर से जहां पुलिस परेट ग्राउंड में कानूर रस्था को मजबूत करने के उद्देश से ग्राम पहरियों समय ने अवजित कि हुआ है पहरियों की आज नियुक्ति का कारिकम था इसका मुख्य कारण यह था कि बहुत सारे हमारे ग्राम प्रहरी वयोब्रिद हो चुके थे कुछ बिमार थे और कुछ बिहिन कारणों से अपना कारे छोड़ना चाहते थे उनके द्वारा दिये गए प्रात्ना पत्र पर और पुलिस आख्याओं पर हम लोगों ने ये पाया कि लगभग 200 के आसपास हमारे ग्राम चौकिदार ऐसे हैं जिनके अस्थान पर नए न्यूट किये जाने हैं कुछ उनमें ऐसे भी थे जहां पर पद्रिक्त थे मृत्त हो गई थी या अन्यकारण थे तो हम लोगों ने एक अभियान चलाकर 200 ग्राम प्रहरियों के बारे में जांच परताल कराकर उनकी आज निउक्ति किया और उनको यहां एकठा बुलाकर उनके कारियों और दायत्तों के बारे में भी उनको बताया भली माती जनपध हमीरपुर के 200 वर्ष पूड हो रहे हैं इस अवसर पर आज दिनांग 12 दिसंबर 2022 को पुलिस लाइन परेड ग्राउंड में 200 नए ग्राम प्रहरी की नियुक्ति पत्र का वित्रण किया गया और साथ ही इन सभी ग्राम प्रहरीयों का सम्मेला नायुजित करके सभी को उनके करतव्यों के बारे में सूचित किया गया और साथ ही जो शाषन के निर्देश हैं उससे भी अवगत कराए गया इन सभी लोगों से अपेक्षा की जा रही है कि ये लोग शाषन और प्रशाषन की गाउं से जो भी सूचनाय आनी हैं उनको समय से उपलब्द कराते रहेंगे जिससे की प्रशाषन को समय रहते कारवाई करने में पूर सायोग मिले ख़वर हरदोई से जहां राज आगनवाली करमचारी संग के नेते तुम्हे आगनवाली कारकारी के विरोध परसंट किया है तेरा सूतरी मांगों को लेकर मुख्यमंत्री को संबोदित गयापन जिला परशाषन को सौपा है जिसमें उन्होंने आगनवारी कारकार्तियों को शासनी कर्मचारी का दर्जा देने की मांगी है आगनवारी कारकार्तियों और मुख्य सेविकाओं के समस्त पदों पर पातर कर्मचारीयों की पदों नती की जाए उतर प्रिदेश में भी बंगाल सरकार की तरह है कारकारत्री साहिकाईयों का कारयाले 75 वस किया जाए सेवा अवधी के समय मित्युकवा पर परिवार की आशित महिलाओं को योगता के अनुसार तत्काल न्युकती और 5 लाक मौफजा भी मांग की गई है अगनवाली कमचारी संग जिला महामंतरी गजाला कुलसुम ने कारकरत्रियाओं के साथ हो रहे उत्पीडन बंद होने पर अनुसित कालिन पदर्शन करने की चेतावनी भी दिये और उनकी ड्यूटी नहीं काट रहें डियम साहब सबसे पहले बीलो की ड्यूटी काटी जाए और हमारा आंगनवाडी बहुत भराई अन्परासन का पैसा दिया जाए मोबाइल रिचार्ज का पैसा दिया जाए और पी एलाई हम नहीं अगस्य रुकी पड़ी अब वो नहीं दी जारी वो दी जाए और हमारी बहनों का परमोशन रुका पड़ाया तो 2017 वाली फाइल अभी तक नहीं चली उसको आगे बढ़ाया जाए समल में 11 मोटर साकिल और स्कूटी चोरों की गई है जिसके आरोप में पुलिस ने 35 चोरों को गरफतार किया है आरोपियों को गरफतार किया गया है पूरे मामले को लेकर पुलिस छेता अधिकारी प्रदीब तिवारी ने खुलासा करते हुए बताया है कि आरोपी अन जन्पदों से चोरी की बड़ी वारदातों को अंजाम दिया करते थे तो वहीं आरोपियों के पास से एक चाकू सहीर अवे तमंचा और जिन्दा कार्तूस भी बरामद हुआ है संबल में थाना गुन्नौर पुलिस ने पास चोरों को गरफतार किया है पुलिस वापारी की तहरी पर चोरों को और मुकदमा दर्ज करता था तो वहीं पुलिस ने हरकत में आकर मौके से कार और समान बरामद किया है पुलिस ने कारवाई करते हुए पांच चो अरोपियों को न्याले भेज दिया पूरा मामला ठाना गुनोर्चेत के कसबा बवलाला का है दिनाक एक दिसम्बर दुहर बाईस की ववरलाचेतरी घटना थी वहाँ परिव्यापारी ने मुकदमा दर्ज कराया था को नोर थाने पर के एक सिग्रेटर कार्टर उनका चोरी हो गया है हमिरपूर में खाद के लिए आए दिन मारा मारी हो रही है PCF केंदर में खाद मिलने की जनकारी होते ही सैकलों किसान सुबह से ही लाइनों में लग गए जिसके बाद प्रयाप्त मातरा में खाद उपलबना होने के चलते सैकलों किसान मायूस होकर अपने घर को लोट गए तो वहीं इस भारी भीड के दोरान मैला किसानों को धक्का मुकी का सामना भी करना पड़ा और वहीं कई लोग घायल भी हो गए लेकिन इस दोरान पुलिस प्रशासन भी कहीं भी दिखाई नहीं दिया उसकी मौजुदगी भी नहीं दिखाई दी किसान नोंने केंज प्रभारियों का काला बजारी और लेंदिन का अंदर से खाद वितरा करने का आरोप भी लगाया है किसानों का आरोप है कि किसानों को समुचित खाद नहीं मिल पा रही है और फसलें प्रभावित हो रही है और केंज प्रभारी मनमानी कर अपने चहतों और लेंदेन करने वालों को ही खाद दे रहे हैं अब यह जो पाद में लोग बड़े लोग उनको खाद में जंटा को नहीं था अब कुछ रिषवत्त के अंदर कोई तो होगा उनका जब अंदर तो कुल रिषवत्त की होगे होंगे होंगे होगे हैं खबर प्रयागरासे जहां फलक नास को आई सी सी अंडर नाइटीन महिला टी ट्विंटी वर्ल्ड कप टीम में गिंजबास के रूप में हिस्सा बनी है कटर्जू गर्ल किकेट अकाडमी की छाता रही फलक नास का टीम में चैन होने पर कोच अजे सिंग ने परिवार के का नाम रोशन करने पर बधाई दी है इससे पहले संगम नगरी के मुहमत कैफ जोती यादव आशीस विस्टन जैदी जैसे नामी केकेटर अंतरास्टी सिल्ले का रास्टी इस्तर पर प्यागराज का नाम रोशन कर चुके हैं इससे नाम रोशन करने पर इनाया फांडेशन के सचीव डॉक्टर मुहमत कादिर ने फलक का समान किया और सीनियर भारती महिला किकेट का हिस्टा बनकर भारत का नाम रोशन करेंगी पर अपने ममी पापा और योनुस सर और मेरी ममी और भाई लोग हैं अजय मेरे भाई आए हैं उनको देना चाहेंगे कि इन लोगों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है चोटी चोटी बातों को जो भी चोटी चोटी चीजे रही है मेरे लाइफ में स्टेकर इसकी तो उन लोगों ने बहुत सपोर्ट किया है मुझे मेहनत किया है फलक ने लगतार लगबक 7-8 साल के बीच में उतने घंटे की मेहनत जो करना सब के लिए मुम्किन होता नहीं है और वो मेहनत मैदान पर रंग लाती है तब आप टक्नीक और तमाम ऐसी चीजों के सहारे जो क्रिकेट में जरूरत होती है उसको पा लेते हैं तो फलक ने वो सारा कुछ करने के लिए काफी समय दिया है मैदान पर और चाहे वो बैवहरिक ग्यान हो चाहे तक्नीकी ग्यान हो चाहे वो क्रिकेट के तमाम ऐसे अंचुवे पल रहे हो जिसको लेकर के क्रिकेटर की जिन्रगी में बहुत सारे उतार चड़ाओ भी आते हैं उन सारी चीजों को एक साथ सजो करके गुलदस्ते में रखा है जिसकी वज़े से आज फलक फलक पर है मैं उनके पैरेंट्स को यही बोलना चाहता हूँ कि जो भी टैलेंट अगर बच्चों में जो भी चीज कर दिखता हूँ अगर पढ़ाई का है तो पढ़ाई की तरफ खेल का है तो खेल की तरफ उसको मना ना किया जाए उसको जो है वो प्रोचसाहन किया जाए और सपोर्ट किया जाए और वाकई आज की जमाने में लड़कियों लड़कों में कोई भेद नहीं है अगर लड़कियां जो है अगर आगे निकलना चाहती हैं पढ़ना चाहती हैं खेल कूद में आगे जाना चाहती हैं तो आगे जाने दिया जाए और कोई भी खेल ऐसा नहीं है जो लड़कियां नहीं कर सकती है आज की तारीव फिला हो तो प्रदेश की खबरों बस इतना है देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं